आज मैं आप लोगों को अग्निवास के बारे में बताऊंगा। जो हवन हम कराते हैं या करते हैं तो किस दिन करना चाहिए जिससे हमको लाभ प्राप्त हो। जिस दिन हम खाली होते हैं या हमारे घर में कोई कार्यक्रम होता है, हम उसी दिन हवन करवाने लगते हैं, चाहे उस दिन अग्निवास पृथ्वी पर हो चाहे न हो। अगर अग्निवास पृथ्वी पर नहीं होता है तो नुकसान होता है। कब कराना चाहिए, शास्त्रों के अनुसार ये हमेशा जानकारी रखनी चाहिए और होनी चाहिए। हम सरल भाषा में आपको इसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, आप लोग बिल्कुल इसको समझ जाएंगे। अगर जो नहीं समझ पाते हैं तो आप बताइए कि क्या समझ में नहीं आया है, तो उसको ज़रूर हम बताने की कोशिश करेंगे। इसमें कोई भी आपका गृह प्रवेश करवा रहे हैं, नया मकान बनाए हैं या कहीं मकान में गए हैं तो वास्तु दोष के लिए करवा रहे हैं तो ज़रूर ही वहाँ करना चाहिए। यज्ञोपवीत अगर कर रहे हैं तो उसमें भी देखना चाहिए। कोई व्रत कर रहे हैं, कोई कथा हुई है, कोई अनुष्ठान हुआ है, इनमें सब में अग्नि का वास देखना चाहिए और जिस दिन अग्नि का वास हो उसी दिन करना चाहिए। जब पृथ्वी पर अग्नि का वास होगा, अगर करेंगे तभी लाभ प्राप्त होगा। तो आइए हम समझते हैं कि कब हमको करना चाहिए हवन। अगर जिस दिन अग्निवास है उसी दिन हवन करें। तो शास्त्रीय विधान के अनुसार तिथि की जो गणना होती है तो वो हमारी शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से होती है और जो दिन की गणना होती है वो रविवार से होती है। इसको आप समझ लीजिए, जब लिखा होता है कि तिथि को जोड़ लें तो प्रतिपदा से ही जोड़ना पड़ेगा, वो भी शुक्ल पक्ष के। इसी को आप समझिए कि मान लो आज हम कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि के हिसाब से आपको बता रहे हैं कि आज आपको हवन करवाना है, तो आपको शुक्ल पक्ष से पूर्णिमा तक पंद्रह दिन ये मानना होगा। और फिर आज चतुर्थी तिथि है कृष्ण पक्ष की तो चार ये, तो पंद्रह चार उन्नीस, इसमें एक और आपको मिला देना है, तो पंद्रह प्लस चार हो गया उन्नीस और एक अपने से मिला देना है तो हो जाएगा बीस। और आज का जो दिन है तो उसको मिला दें कि मान लीजिए आज रविवार है तो एक मिलाना पड़ेगा और कोई दिन है तो रविवार से तो उसको कर दें, मिला दें। फिर सबको मिलाकर चार से आप भाग दे दें। चार से भाग देने पर अगर शून्य अथवा तीन बचता है शेष, उसी दिन हवन आप कराएंगे। किसी भी ग्रह शांति के लिए कोई हवन करा रहे हैं, गृह क्लेश बाधा दूर करने के लिए करा रहे हैं, जिस दिन शून्य अथवा तीन बचे उसी दिन आप हवन कराएंगे तो लाभ होगा। अब इसका फल भी आपको बता देता हूँ कि अगर शेष जो है तो शून्य हो तो अग्नि का निवास पृथ्वी पर मानो, जिसमें अगर हवन करते हैं तो कल्याण होता है। अगर एक शेष बच रहा है तो अग्नि का निवास जो होता है आकाश में होता है, जो कि हवन करने वाले की आयु का नाश करता है, क्षय कर देता है, आयु कम करता है। अगर शेष दो बचे उस दिन आप हवन करवाते हैं, उस दिन पाताल में अग्नि होती है, उस दिन आपका धन का नुकसान होता है। और अगर तीन शेष बचता है तो भी पृथ्वी पर निवास होता है, उस दिन भी कल्याणकारी होता है। इसलिए अग्नि का वास करके तब ही करें, जिस दिन पृथ्वी पर वास हो उसी दिन करना चाहिए। चाहे कोई भी हवन आप करना चाहते हैं या कराना चाहते हैं तो ज़रूर ही इसका विचार कर लें और अपने पंडित जी से भी पूछ लें और अपने से भी आप ये जान सकते हैं। मैं इसकी फ़ोटो भी आपको वीडियो में लगा दे रहा हूँ, जिसको आप समझ लेंगे तो बड़े आसानी से आप समझ पाएंगे। हो सकता है कि जो कुछ अगर समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप पूछेंगे तो ज़रूर ही मैं बताने की कोशिश करूँगा। ओम नमः शिवाय, जय माता दी।